एक बहुत ही घना जंगल था उस जंगल में एक बहुत ही सुन्दर तालाब था जिसमें कमल के फूल खिले हुए थे जो तालाब की सुन्दरता में चार चांद लगा रहे थे जंगल के आसपास के गाओं वाले उस घनगोर जंगल के तालाब के पास डर की वजह से नहीं जाते थे लोग कहते थे कि उस तालाब में परियां सनान करने के साथ ही साथ आपस में पानी पानी खेला करती हैं जो कोई भी उधर उनको देखने जाता परियों के जादोई प्रभाव से बीमार पड़ जाता था तालाब से कुछी दूरी पर रामपुर नाम का एक गाउ था जिसमें राजू नाम का एक छोटा सा लड़का अपने मम्मी पापा के साथ रहता था उसके मम्मी पापा बहुत ही गरीब थे इसलिए उसके लिए खिलोने भी नहीं खरीद पाते थे राजू अक्सर खेतों की मिट्टी से ही खेला करता था मिट्टी से टेड़े मेड़े खिलोने तयार करके वो खोब खुश हो जाता था बेटा राजू मिटी मिटी नहीं खेला करते देखो तुम्हारे कपड़े कितने गंदे हो गई मा मैं मिटी मिटी नहीं खेलूँगा लेकिन मेरे खेलने के लिए खेलोने तो ला दो ठीक है मैं बजार से जाकर खेलोने ला दूँगी मा की बास सुनकर राजू खुश हो जाता है राजू के मम्मी पापा उसे घर पर अकेले ही छोड़ कर बाजार की तरफ जाते हैं और जाते हुए राजू से कहते हैं बेटा इधर उधर मज जाना और जंगल में उस तालाब की तरफ तो बिलकुल भी मज जाना ठीक है पापा मैं घर छोड़ कर कहीं नहीं जाऊंगा मम्मी पापा के जाने के बाद राजू के मन में तालाब और जंगल घूमने लगते हैं और वो उन्हें देखना चाहता है राजू खुद को रोक नहीं पाता और जंगल की तरफ चल देता है और कुछ ही दूरी पर वो परियों को सनान करते हुए देखता है सुन्दर सुन्दर प्यारी प्यारी परियों को देखकर राजू खुश हो जाता है लेकिन डर की वज़े से उनके पास नहीं जाता है परियां पानी पानी खेलती है और शाम होते ही वो गायव हो जाती है जाते समय परियों को ख्याल नहीं रहता पर एक छोटी परी तालाब में छूट जाती है छोटी परी चल तो सकती है लेकिन उड़ नहीं सकती क्योंकि उसके पंख बहुत ही छोटे है राजू इस नण्ही परी को अकेले देखता है तो उसके पास जाता है और उससे कहता है बेहन, तुम्हारा नाम क्या है? मैं परी हूँ, और मेरी मम्मी का नाम सोन परी है तुम हमारी दोस्त बनोगी? हम लोग साथ साथ खूब खेलेंगे परी और राजू खेलने लगते हैं परी राजू के साथ खेलते खेलते उसके घर आ जाती है शाम को राजू के मम्मी पापा जब राजू के साथ परी को देखते हैं तो उससे कहते हैं राजू तुने ये क्या कर दिया? अब तो परिया क्रोध में आकर हम सब को श्राब देंगी क्यों डरते हो अंकल ऐसा कुछ में नहीं होगा मैं तो राजू के साथ खेलूंगी फिर मेरी मम्मी आएगी और मुझे ले कर जाएगी और बदले में राजू को धेल सारे खिलोने देगी राजू के मम्मी पापा बहुत खुश होते हैं उन्हें अब सोन परी का डर नहीं रहता राजू और राजू फिर एक साथ खेलने लगते हैं अरे राजू तुमारे घर में तो एक भी खिलोने नहीं है मम्मी मम्मी तुम बजार से खिलोने लाने की बोली थी न मेरे खिलोने कहा है बेटे आज मेरे पास पैसे नहीं है कल मैं तुम्हारे ले जरूर खिलोने लेकर आउंगी आंटी जी तुम पैसे के बिना खिलोने नहीं लाई ये लो पैसे रानी परी हवा में हाथ हिराती है और पैसों से भरा एक थैला हवा में तैरते हुए राजू की मम्मी के पास चला आता है आंटी जी आपके पास पैसे नहीं है ये लो ये परी लोग के पैसे हैं ये पैसे सोने के होते हैं आप इन्हें बेच कर अच्छा सा घर बना लो मेरे और राजू के लिए बहुत सारे खिलोने लेकर आओ राजू के मम्मी पापा सोने की सिकों को देख कर बहुत ही खुश होते हैं और कुछ ही दिनों में सोने की सिकों को बेच कर बहुत बड़ा घर बनवा लेते हैं और उसके बाद राजू के मम्मी पापा अपने गाउं में सबसे ज्यादा अमीर हो जाते हैं। यार अचानक राजू का परिवार इतना धनी कैसे हो गया। राजू तो कुछ दिनों से घर से बाहर भी नहीं निकल रहा है। चलो हम पता लगाते हैं कि मामला क्या है। मुख्या से जाकर कहते हैं। राजू के साथ साथ उस नन्नी परी को भी चौपाल पर लाया जाए। हम भी परी को देखना चाहते हैं। राजू मैं तो इंसानों के बीच नहीं रहती। वो तो तुम मेरे दोस्त बन गए थे। इसलिए मैं तुमारे घर आ गई। मुझे चुपके से तालाब के तरफ ले चलो। मेरी माँ वहाँ आई होगी। मैं अपनी माँ के साथ चली जाऊंगी। नहीं तो ये लोग मुझे मार देंगे। ठीक हैं। मगर मैं तुम्हे छोड कर नहीं रह पाऊंगा। मैं भी तुम्हे छोड कर नहीं रह सकती। तुम जब भी बलाओगे न राजु नन्नी परी को ले कर तालाब की तरफ जाता है। तालाब में परियां पानी-पानी खेल रही होती है। वहीं पर जाकर राजू रानी परी को छोड़ देता है रानी परी को छोड़ कर राजू बहुत ही रोता है और भारी मन से अपने घर की तरब चल देता है राजू जब अपने घर आता है तो घर में मम्मी पापा को नपा कर चौपाल की तरब जाता है गाउवाले उसके मम्मी पेंड से बांद कर उससे पूछते हैं बता परी कहा है हम दोनों नहीं जानते कि परी कहा है और वो राजू के साथ कहां गई हुई है ठेक है जब तक राजू परी को लेकर नहीं आ जाता हम लोग इंतजार करेंगे और जैसे ही वे दोनों आएंगे तुम लोगों को खोल दिया जाएगा राजू चौपाल पर आता है और अपने मम्मी पापा को बंधा हुआ देखकर मुखिया से कहता है प्राधान जी आपने मेरे मम्मी पापा को क्यों बांदा है ये तो बहुत गलत बात है उन्होंने कौन सा अपराध किया है क्या आपके गाउं में गरीब का अमीर हो जाना अपराध माना जाता है अरे ये तो बहुत बोलता है इसे भी बांदो गाउंवाले राजू को उसके मम्मी पापा के साथ बांद देते हैं राजू संकट में पढ़कर राणी परी को याद करता है मम्मी मेरा दोस संकट में पढ़ा हुआ है उसके मदद करो ना राणी परी की बास सुनकर सोन परी अपनी सहलियों के साथ चौपाल परा जाती है और मुख्या सहित पूरे गाउंवालों को जादूई चड़ी से बान देती है राजू और उसके मंमी पापा को आजद कर देती है गाउंवाले राजू से माफी मांगने लगते हैं और कहते हैं कि दوبारा ऐसे घलिती नहीं करेंगे राजू सोन परी से कहकर गाउंवालों को छुडा देता है